Shreshta exam 2024-25 की तैयारी कर रहे सभी छात्रों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं श्रवण कुमार सागर, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Yogita online classes में। आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर के आए जीके के 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो 2023-24 Shreshta Exam में पूछा गया था, और इस क्वेश्चन को देखने के बाद आपको समझ में आ जाएगा कि वर्ष 2024 में जो एग्जाम होने वाला है श्रेष्ठा का, तो इसमें किस टाइप के क्वेश्चंस जीके से आपको पूछे जाएंगे। चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 77 में है, एक क्वेश्चन और छूट रहा है, इसको भी देख लेते हैं। 25 क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं जीके से, तो जिसमें से क्वेश्चन नंबर 76 से 100 तक जीके का प्रश्न होता है। यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? ऑप्शन में बांग्लादेश, भूटान, जापान, मालदीव। तो बताइए इसमें से कौन सा सार्क का जो है सार्क संगठन का सदस्य नहीं है? अगर आप उत्तर जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। जापान इसका उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 77 देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए नृत्य रूप दिया है, इधर राज्य दिया है, तो कौन सा नृत्य किस राज्य से संबंधित है ये बताना है। तो पहले मिला लेते हैं, फिर इसके आधार पर उत्तर देखेंगे। तो भरतनाट्यम ये तमिलनाडु से संबंधित है, कथक ये उत्तर प्रदेश से संबंधित है, उसके बाद कथकली तो ये केरल से संबंधित है, कुचिपुड़ी ये आंध्र प्रदेश से संबंधित है। तो इस प्रकार इसका सही विकल्प क्या हो जाएगा, दूसरा वाला सही है। आगे बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? ये क्वेश्चन तो काफ़ी इजी है, इसका उत्तर हम नहीं बताने वाले हैं, इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। काफ़ी इजी प्रश्न है, चलिए इसको हम छोड़ रहे हैं आप लोगों के लिए। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है, जरूर इसका उत्तर लिखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 79 पे चलते हैं। जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस में से किस देश में संपन्न हुआ? 2023 में जी ट्वेंटी का जो सम्मेलन हुआ था वह किस देश में संपन्न किया गया था? काफ़ी इजी प्रश्न है, आप लोग जानते हैं कहाँ पर यह संपन्न हुआ था, भारत में ही हुआ था। चलिए 80 नंबर क्वेश्चन में देखिए किस तरह से यहाँ कथन के रूप में दिया जाता है और इसके आधार पर आपको उत्तर देना है। तो यहाँ पर देखिए 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को युवा सिपाही मंगल पांडे को बैरकपुर में अपने अफसरों पर हमला करने के आरोप में फांसी पर लटका दिया गया। सिपाहियों को लगता था कि नए कारतूसों पर गाय और सुअर की चर्बी का लेप चढ़ाया गया था। तो यहाँ पर कौन सा कथन इन दोनों में सही है ये बताना है। तो यहाँ पे ध्यान से देखिए, पहला वाला जो है ये गलत है, दूसरा वाला सही है। तो इस प्रकार देखिएगा तो ये हो जाएगा ऑप्शन 4। चलिए कितना नंबर क्वेश्चन था ये, 80 का। तो अब 81 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 81 ये रहा।
निम्नलिखित में कौन नोबेल पुरस्कार विजेता नहीं है? तो इसमें से किसको नोबेल पुरस्कार नहीं मिला ये हमें बताना है। तो इसको मिला है, इसको मिला, इसको मिला है, तो मिला किसको नहीं है ये पूछ रहा है। तो ये हो जाएगा होमी जहांगीर भाभा को। एथलेटिक में से कौन से पहले भारतीय ने ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता था? तो सबसे पहले स्वर्ण पदक जीतने वाले कौन थे? अभिनव बिंद्रा। फिर से दो कथन है, इसके आधार पर उत्तर देना है। प्रधानमंत्री लोकसभा में सत्ताधारी दल का मुखिया होता है, बिल्कुल सही बात है। भारत की लोकसभा में कुल 540 निर्वाचित सदस्य होते हैं। तो ये जो है ये तो गलत है, 543 होता है ना, तो यहाँ तो 40 ही दिया है, तो इस तीसरा वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जैव मंडल में सभी जीवित प्राणी जीवित रहने के लिए एक दूसरे से परस्पर संबंधित और एक दूसरे पर निर्भर करते हैं। इस जीवन आधारित क्रिया को क्या बोलेंगे हम लोग? तो इसको क्या बोलते हैं? पारितंत्र बोलते हैं। अगला प्रश्न है, किस कृषि में फसलें उगाई जाती है और बाजार में विक्रय हेतु पशुपालन किया जाता है? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? वाणिज्यिक कृषि में। इसको सुनहरा रेशा कहा जाता था, किसको बोलते थे? पटसन को। चलिए अगला है, डैश का कहना था कि अच्छे यूरोपीय पुस्तकालय का केवल एक दराज ही भारत के समूचे देसी साहित्य के बराबर है। तो ये किसका कथन था? मैकाले का। प्रसिद्ध समाज सुधारक डैश ने विधवा विवाह के पक्ष में प्राचीन ग्रंथों का हवाला दिया था। अंग्रेज सरकार ने उनका यह सुझाव मान लिया। अठारह सौ छप्पन में विधवा विवाह के पक्ष में कानून पारित किया। तो इसमें किसका योगदान था? ईश्वरचंद्र विद्यासागर का। 1817 में स्कॉटलैंड के अर्थशास्त्री और राजनीतिक दार्शनिक जेम्स मिल ने भारत के इतिहास को कितने कालखंडों में बांटा था? तो ये तीन कालखंडों में बांटा था। क्वेश्चन नब्बे में सूची के साथ मिलान करना, फिर इसके आधार पर हमें उत्तर देना। तो चलिए इसको मिला लेते हैं, फिर देखते हैं इसका सही उत्तर क्या होगा। ठीक है, तो यहाँ पर अगर इसको हम लोग मिलाते हैं क्वेश्चन नंबर नब्बे, चलिए इसका अगर हम लोग मिलाएंगे तो ये है रानी चेन्नम्मा, ये किससे संबंधित है? कित्तूर आंदोलन से, है ना। सिपाही, तो ये सिपाही कौन है? दूसरा वाला ये हो जाएगा सिपाही। वारेन हेस्टिंग्स संबंधित हो जाएगा। भारत का पहला जनरल गवर्नर शेर ए मैसूर कहते हैं टीपू सुल्तान को। तो इस प्रकार इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा?
चलिए इक्यावन, इक्यानवे नंबर क्वेश्चन था ना, नब्बे नंबर का, तो ये हो जाएगा ऑप्शन चार इसका सही होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। दी गई घटनाओं को उनके घटित होने से के आरोही क्रम यानी कि बढ़ते क्रम में हमें सजाना है। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे हम लोग सजा सकते हैं बढ़ते क्रम में। तो सबसे पहले कौन सा होगा? प्रथम स्वतंत्रता आंदोलन ये वाला होगा, है ना। उसके बाद जो है, उसके बाद क्या हुआ था? रोलेक्ट सत्याग्रह हुआ था, यानी दूसरा ऑप्शन इसमें सही है। संविधान के अनुसार सरकार के कितने अंग हैं? कितना अंग है? संविधान के अनुसार सरकार के तीन अंग हैं। कार्यपालिका, तो इसमें सही कौन है? न्यायपालिका, कार्यपालिका, विधायिका, ये तीनों सही है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा तब? ये तीसरा वाला विकल्प सही हो जाएगा। कौन से देश 2022 में फीफा विश्व कप जीता था? तो ये अर्जेंटीना जीता था। तीसरा विकल्प सही है। जमीन की बिक्री, चीजों की खरीदारी, किराया, तलाक आदि संबंधित विवाह किस कानून की श्रेणी में आते हैं? तो ये दीवानी कानून के अंतर्गत आते हैं। आदिवासी शब्द का क्या मतलब होता है? मूल निवासी। इनमें से कौन सा उद्योग पोषक उद्योग आधुनिक उद्योगों की रीढ़ की हड्डी कहलाता है? लौह इस्पात उद्योग। उद्योगों की अवस्थिति को प्रभावित करने वाले कारक पहचानिए। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। जन सुविधाएं लोगों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी किसकी है? तो इसका उत्तर हो जाएगा सरकार की। और अगला प्रश्न देखते हैं। जीवन की सुरक्षा और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार संविधान किस अनुच्छेद में है? तो हो जाएगा अनुच्छेद 21 में। और आज का अंतिम प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित में से प्राकृतिक संसाधन कौन सा नहीं है? तो सड़क क्या है? प्राकृतिक संसाधन नहीं है। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ।